सभी भक्तों को जय जय श्री राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। यदि बहुत ज़्यादा कर्जा बढ़ गया है, पैसा नहीं आ रहा, धन नहीं आ रहा, बहुत कर्जा बढ़ गया है, बहुत दुख दुखी हो, बहुत ज़्यादा ही तकलीफ़ है, मन कर रहा है कि मर जाऊं, सुसाइड करने का भी मन कर रहा है, तो सुसाइड करने से पहले एक उपाय अवश्य कीजिएगा। कहीं से लक्ष्मी नहीं आ रही, कहीं से भी कुछ नहीं हो रहा, तो शिव मंदिर के पीछे, शिव मंदिर के पीछे मक्खन का शिवलिंग का निर्माण कीजिए। जो मक्खन आता है उसका शिवलिंग का निर्माण कीजिए। शिवलिंग का निर्माण करने के बाद उसका विसर्जन कर दीजिए। वो भी आपको शिव मंदिर के पीछे ही करना है। ध्यान रखना इस बात का कि आपको जो मक्खन का शिवलिंग बनाना है उस शिवलिंग का आपको निर्माण शिव मंदिर के पीछे ही करना है। और यह उपाय आपको प्रतिदिन करना होगा। प्रतिदिन शिव मंदिर के पीछे मक्खन के शिवलिंग का निर्माण कीजिए और उसका विसर्जन कर दीजिए। कुछ ही दिनों में देखेंगे कि आपके पास में धन आने लगा है और आपका कर्जा धीरे धीरे समाप्त होना शुरू हो जाएगा। तो इस उपाय को अवश्य करिएगा यदि आपके ऊपर कर्जा बहुत बढ़ गया है। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिएगा।